वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज डेट है 24 जुलाई और हम बात करते हैं आज के करंट अफेयर्स के बारे में। हाल ही में किसे गुलबेंकियन प्राइज फॉर ह्यूमैनिटी के लिए चुना गया है? तो इनका नाम है ग्रेटा थनबर्ग। अगर हम ग्रेटा थनबर्ग की बात करें तो ये मात्र 17 वर्ष की एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं स्वीडन की। वर्तमान में यह पर्यावरण और जलवायु संकट के जो मुद्दे हैं उनका एक अहम चेहरा यह बनी हुई है। अगर हम बात करें इस प्राइज़ के बारे में तो यह जो प्राइज़ है गुलबेंकियन पुरस्कार, यह मानवता के लिए दिया जाता है और यह इसका पहला संस्करण है। इसके अंतर्गत ग्रेटा थनबर्ग को वन मिलियन यूरो की राशि दी जाएगी और ग्रेटा थनबर्ग का कहना है यह जो राशि है, यह इस राशि को पर्यावरण व जलवायु परिवर्तन के लिए जो संगठन काम कर रहे हैं उनको यह राशि है दान में देंगी। अगर हम ग्रेटा थनबर्ग की बात करें तो उनको लगातार दो वर्षों 2019 और 2020 में नोबेल पुरस्कार के लिए इनको नॉमिनेट किया गया है और जो टाइम्स मैगजीन है उसने इनको यंगेस्ट टाइम पर्सन के रूप में घोषित किया है और जो सौ प्रभावशाली महिलाएं की लिस्ट जारी की थी टाइम्स मैगजीन में, उन लिस्ट में से यह भी एक है और फोर्ब्स मैगजीन के द्वारा जारी की गई सौ प्रभावशाली पर्सनालिटीज़ की लिस्ट में भी ग्रेटा थनबर्ग एक थी। अब अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो एम नेत्रा हैं, एम नेत्रा यह तमिलनाडु की मात्र तेरह वर्षीय लड़की हैं। इनको U N A D A P United Nation Association for Development and Peace ने goodwill ambassador for the poor बनाया है। अगर हम बात करें सचिन अवस्थी के बारे में तो सचिन अवस्थी को भी हाल ही में एक अवार्ड मिला है जिसका नाम है ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड। अब अगर बात की जाए मलाला यूसुफजई के बारे में तो मलाला यूसुफजई से एक क्वेश्चन यह बनता है कि हाल ही में 12 जुलाई को मलाला डे के रूप में घोषित किया गया है और इनकी एक फेमस बुक है जो इन्होंने लिखी है, उसका नाम है वी आर डिस्प्लेस्ड. इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में चाइना ने अपना पहला इंडिपेंडेंट मार्स मिशन लॉन्च किया है, इसका नाम क्या है? तो उसका नाम है टियनवेन फर्स्ट। यह जो मार्स मिशन है इसको चाइना ने वेनचांग स्पेस लॉन्च साइट से लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट के जरिए लॉन्च किया है। अगर हम बात करें टियनवेन जो है इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है क्वेश्चंस टू हेवन। अब अगर मार्स मिशन की बात हो ही रही है तो हाल ही में एक और देश है जिसने अपना मार्स मिशन लॉन्च किया है, उस देश का नाम क्या है? उस देश का नाम है यूएई और उसके मार्स मिशन का नाम क्या है? उसके मार्स मिशन का नाम है होप। तो जो होप है यह लगभग इसको लॉन्च कौन कर रहा है, तो इसको लॉन्च कर रहा है जापान। लेकिन जो चाइना का मार्स मिशन है वो इंडिपेंडेंट मार्स मार्स मिशन है और उसको चाइना ही लॉन्च कर रहा है। अगर इन दोनों के बीच डिफरेंस की बात करें तो जो चाइना का टीएन वैन है यह लगभग सात महीने के अंत, सात महीने के बाद में जो मार्स का जो ऑर्बिट है वहाँ पर प्रवेश करेगा और प्रवेश के लगभग दो महीने के बाद यह वहाँ पर लैंड करने का एक अटेम्प्ट करेगा। अगर हम बात करें यूएई का जो मार्स मिशन है होप, जो होप है यह मार्स पे लैंड नहीं करेगा बल्कि मार्स का जो ऑर्बिट है उसमें लगभग छः महीने के बाद प्रवेश करने का इसका अनुमान है। उसमें प्रवेश करने के बाद यह उसका परिक्रमा लगाएगा, मार्स की, मार्स के चक्कर लगाएगा और वहाँ का डाटा कलेक्ट करेगा। इसके अलावा हाल ही में कई और सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है, अगर उनकी बात की जाए तो चाइना ने ही एक सैटेलाइट लॉन्च किया है जिसका नाम है बेइदू थ्री जी ई ज़ीरो थ्री। तो यह एक नेविगेशन सैटेलाइट है जिसको चाइना ने गूगल को जो जीपीएस है उसके तर्ज पे इसको लॉन्च किया है। इसके अलावा चाइना ने एक और सैटेलाइट लॉन्च किया है जिसका नाम है एप स्टार, और जो एप स्टार सैटेलाइट है ये एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। अब बात की जाए एन एस एस सेकेंड की, तो जो एन एस एस सेकेंड है और जो ऑफेक्स सिक्सटीन है, ये दोनों है मिलिट्री सैटेलाइट। एन एस एस सेकेंड जो है यह है साउथ कोरिया का और जिसको लॉन्च किया है स्पेसएक्स ने, और जो ओफेक्स सिक्सटीन है यह इसराइल का है। अब अगर हम बात करें एक और सैटेलाइट की तो वह है अमेजोनिया वन, जो ब्राज़ील का सैटेलाइट है जिसको लॉन्च किया है इसरो ने। अब अगर चाइना की बात हो ही रही है तो जो चाइना जो है वह भारत को लगभग डेढ़ दशक से एनसर्कल करने की कोशिश कर रहा है। उसकी वर्तमान में एक नीति जो चल रही है उसका नाम है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। इसके अंतर्गत चाइना कर ये रहा है कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं या फिर जो इंडियन ओशन रीजन के देश हैं उनके बंदरगाहों को इस्तेमाल करने के लिए रहा है, उनके जो बंदरगाह हैं उनको डेवलप कर रहा है, और इसमें ये जो बंदरगाह हैं उनको वह कॉमर्शियल यूज़ के लिए वह लेता है। लेकिन जो समझौता है उसके अंतर्गत कुछ कुछ बंदरगाह ऐसे हैं जिनको वह अपनी मिलिट्री भी भेज सकता है, उनको अपने एज अ मिलिट्री बेस के रूप में भी वह यूज़ कर सकता है। अगर हम उन बंदरगाहों की बात करें तो म्यांमार का जो कोको बंदरगाह है वह इसका हिस्सा है, श्रीलंका का हम्बनटोटा, पाकिस्तान का ग्वादर और जिबूती जो है यहाँ पर तो चाइना का मिलिट्री बेस है ही। उसके अलावा अगर हम बात करें बांग्लादेश की तो बांग्लादेश का चिटगांव जो बंदरगाह है यह भी चाइना ने लिया हुआ है। अगर हम इसको कनेक्ट करें तो यह देखा जाए तो यह एक पूरी तरह से भारत को इन सर्कल करने की कोशिश की जा रही है और यह एक मोतियों की माला जैसा बन रहा है, इसलिए इसको दिया गया नाम दिया गया है स्टिंग ऑफ पर्ल्स। अब इसको काउंटर करने के लिए भारत क्या कर रहा है, तो भारत ने भी कई देशों के साथ समझौते किए हैं और उनके बंदरगाहों को इस्तेमाल करने की परमिशन ली है, जिनमें से जो सिंगापुर है, सिंगापुर में तो भारत का जो नवल बेस है वह स्थापित है, सिंगापुर की स्थिति यहाँ पर आएगी। उसके बाद बात की जाए इंडोनेशिया की, तो इंडोनेशिया का जो सवांग पोर्ट है उसको भारत ने इस्तेमाल करने की परमिशन ले लिया। अब अगर हम बात थोड़ा और आगे बढ़ें तो उसके बाद बात आती है जिसको हम कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था, ईरान का जो चबाहर बंदरगाह है इसको भी इस्तेमाल करने के लिए भारत ने परमिशन ले लिया। इसके अलावा बात की जाए ओमान की, तो ओमान का जो बंदरगाह है उसका नाम है डूकम, ठीक है। और बात की जाए सेशल्स की, तो सेशल्स लगभग यहाँ पे आसपास कहीं पड़ेगा। सेशल्स का जो अजम्पशन आइलैंड है उसको भी भारत ने इस्तेमाल करने की परमिशन ले ली है। तो एक तरह से चाइना की जो पॉलिसी है उसको एनकाउंटर करने के लिए श्रीलंका में भी है एक और है जिसका नाम है त्रिकोमनी, जिसको भारत ने लिया है। तो एक तरह से भारत ने भी एनकाउंटर करने के लिए अपनी एक नीति चलाई हुई है जिससे वह चाइना की स्टिंग ऑफ पर्ल्स जो उसकी नीति चल रही है उसका सामना कर सके। इसके अलावा चाइना उसकी विस्तारवादी नीति के कारण भी वह कई देशों के साथ उसके विवाद चल रहे हैं, जिनमें से भारत के साथ भी हाल ही में उसका विवाद हुआ है। तो चाइना की जो विस्तारवादी नीति है उसका ये, उसका वह इस टाइम पे फ़ायदा इसलिए उठा रहा है क्योंकि जो सारे के सारे देश हैं वह भारत का सपोर्ट तो कर सकते हैं, लेकिन खुलकर वह चाइना का विरोध नहीं कर सकते, क्योंकि उन सभी की इकोनॉमी एक तरह से चाइना पे निर्भर करती है। जिसका अगर हम एग्जाम्पल देखें, जो श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह है, इसको चाइना ने लीज पे नहीं लिया था। पहले चाइना ने श्रीलंका को काफ़ी ज़्यादा लोन दिया, उसको श्रीलंका चुका नहीं पाया, तो उसने क्या किया, उसका जो हम्बनटोटा बंदरगाह है उसको निन्यानवे सालों के लिए लीज पे ले लिया है। तो देखा जाए तो सारे के सारे देश जो हैं उनकी जो इकोनॉमी है वह चाइना पर निर्भर करती है, और एक तरह से हमारी जो इकोनॉमी है वह भी निर्भर करती है। तो इसलिए ये सारे देश हमारा सपोर्ट तो करना है, लेकिन खुलकर चाइना का विरोध नहीं कर पा रहे हैं। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक करना ना भूलिए, और इसको आप अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि मुझे पता है आप बाद में इसे लाइक करना भूल जाएंगे, ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके, आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड कर सकें, हम मेहनत करें और आपको अच्छे से अच्छी चीज़ दें जिससे आपको बहुत फ़ायदा हो। इसी के साथ बढ़ते हैं। हाल ही में किसे एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का एमडी व सीईओ अपॉइंट किया गया है? तो उनका नाम है प्रकाश चंद्र कांडपाल। प्रकाश चंद्र कांडपाल जी जो हैं, यह पहले एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के डिप्टी सीईओ के रूप में सेवारत थे। और ये आप वर्तमान में जगह किसकी लेंगे? तो यह जगह लेंगे भूषण महापात्रा की। और जो भूषण महापात्रा हैं, अब इनको राजनीति, निवेश व डिजिटल पहल के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अगर हम बात करें एसबीआई के बारे में, तो जो एसबीआई है इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। इसके पहले ये इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के रूप में जाना जाता था। वर्तमान में इसकी जो चेयरमैन है वह है रजनीश कुमार, और ये भारत की सबसे बड़ी बैंक भी है। इसका जो हेडक्वार्टर है वह है मुंबई में। और ये एक नेशनलाइज बैंक नहीं है, इसे एक क्वेश्चन आ चुका है, यह पब्लिक सेक्टर की बैंक है। एसएससी में पूछा जा चुका है, ऑप्शन में दिया था कि इनमें से कौन-कौन सी बैंक नेशनलाइज बैंक है, उनमें एसबीआई भी ऑप्शन में था। तो यह एक नेशनलाइज बैंक नहीं है, यह एक पब्लिक सेक्टर की बैंक है। अब हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में, तो जो अश्विनी कुमार तिवारी हैं, इनको हाल ही में एमडी व सीईओ बनाया गया एसबीआई कार्ड्स का। अगर हम बात करें रमेश बाबू के बारे में, तो रमेश बाबू को हाल ही में करूर बैंक के एमडी व सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। श्याम श्रीनिवासन, जो श्याम श्रीनिवासन हैं, यह फेडरल बैंक के एमडी व सीईओ बने हैं फिर से। अगर हम बात करें, एक और नियुक्ति हुई है हाल ही में इंडसइंड बैंक में, जिनका नाम है सुमंत कटपालिया। जो सुमंत कटपालिया हैं, इनको भी इंडसइंड बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने स्वदेशी निर्मित एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है ध्रुवास्त्र या ध्रुव अस्त्र। यह जो मिसाइल है इसको स्वदेशी रूप से निर्मित किया गया है और इसको विकसित किया है डीआरडीओ ने।
अगर हम बात करें इस मिसाइल के बारे में तो ये हवा से फायर करके दुश्मनों के बंकरों को, दुश्मनों के वाहनों को एवं उनके युद्धक टैंकों को तबाह करने में सक्षम है। इसलिए ये दुनिया की सबसे उन्नत एंटी टैंक हथियारों में से इसको एक माना गया है। अगर हम बात करें डीआरडीओ ने और कई चीज़ें भी विकसित की हैं हाल ही में, जैसे डीआरडीओ ने भारत नाम का एक ड्रोन विकसित किया है और यह जो ड्रोन है यह दुनिया का सबसे हल्का एवं सबसे तेज जो ड्रोन निगरानी प्रणाली है उनमें से यह एक है। इसके अलावा भारत ने एक यूवी सैनिटाइज़र भी लॉन्च किया है जिसका नाम है ध्रुप्स। इसकी स्पेलिंग है D H R U V S, Dhruvs. इसके अलावा एक सैनिटाइजिंग चैम्बर भी लॉन्च किया है डीआरडीओ ने जिसका नाम है जर्मी क्लीन। और यह जो सैनिटाइजिंग चैम्बर है इसमें सैनिकों की जो वर्दियां हैं उनको सैनिटाइज किया जाएगा। इसके अलावा डीआरडीओ जो है वह दिल्ली में एक हज़ार बेड्स का अस्थायी कोविड अस्पताल भी निर्मित कर रहा है और जिसको, जिसका जो नाम है वो रखा गया है सरदार वल्लभ भाई पटेल कोविड नाइन्टीन अस्पताल। तो इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंडियाज आइडिया समिट 2020 को संबोधित किया है। इसकी इस बार की थीम क्या है? तो इसकी इस बार की थीम है बिल्डिंग अ बेटर फ्यूचर। यह जो समिट है इसको होस्ट किया गया है यूएसआईबीसी के द्वारा। यूएसआईबीसी का फुल फॉर्म है यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल और यह इसकी फोर्टी फिफ्थ एनिवर्सरी पे इस समिट को आयोजित किया गया और इंडिया अमेरिका इकोनॉमिक पार्टनरशिप को बढ़ावा देने के लिए इसकी स्थापना की गई थी 1975 में। अब अगर हम बात करें इस समिट की तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका संबोधन किया है और अमेरिका के जो लोग हैं उनको भारत में, भारत के विभिन्न सेक्टर्स में इन्वेस्ट करने के लिए आमंत्रित किया है। और अमेरिका की ओर से उनके विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने समिट को संबोधित किया और अगले साल जी सेवन समिट के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया है। अगर हम बात करें जो अन्य ऑप्शन है उनके बारे में तो जो क्लाइमेट नेचर है यह इस बार के अर्थ डे की थीम है, क्लाइमेट नेचर। इसके अलावा बात की जाए सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स, यह इस बार के वर्ल्ड हेल्थ डे की थीम है, तो उनको भी आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के इंसानों पर किए गए परीक्षण में सकारात्मक परिणाम सामने आए हैं? तो यह जो यूनिवर्सिटी है यह ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है। कोरोना के काल में यह काफ़ी अच्छी खबर है। इसमें परीक्षण किया गया था 18 से 55 साल के लोगों के बीच जो परीक्षण किया गया उनमें इस वैक्सीन ने डबल इम्यूनिटी उत्पन्न की और इनमें जो परीक्षण किए गए थे उनमें जो 90% लोग ऐसे थे जिनकी बॉडीज़ में पहले ही डोज में एंटीबॉडीज़ का निर्माण करना शुरू कर दिया था। उसके बाद जो 10% लोग थे जब उनको दूसरा डोज दिया गया इस वैक्सीन का तो उनमें भी एंटीबॉडीज़ का निर्माण हो गया। तो इस तरह से इसका सफल परीक्षण हो गया था। अब इसका जो परीक्षण है, इसका जो तीसरा चरण है, तीसरा चरण में हज़ारों लोगों में परीक्षण होना है, जिनमें भारत में भी इसका परीक्षण होना है। अगर हम बात करें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तो इसकी स्थापना हुई थी एक हज़ार छियानवे में और एक हज़ार छियानवे में लंदन में इसकी स्थापना हुई थी। अब अगर हम बात करें कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तो जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना हुई थी 1209 में इंग्लैंड में। बात की जाए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के बारे में तो जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी 1636 में यूएसए में। बात की जाए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के बारे में तो कैलिफोर्निया यूएसए में इसकी स्थापना 1885 में हुई थी। इसके अलावा हाल ही में यूनिवर्सिटीज़ रैंकिंग जारी हुई है, अगर उसकी बात की जाए तो उसमें जो टॉप पर है वह है मैसाचुसेट्स यूनिवर्सिटी जो है अमेरिका की। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय खनिज विकास निगम national mineral development corporation NMDC का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे अपॉइंट किया गया है? तो यह है सुमित देव। सुमित देव जी जो हैं यह वर्तमान में एनएमडीसी के पर्सनल डायरेक्टर के पद पर थे। अब इनको एनएमडीसी के अध्यक्ष व एमडी के रूप में अपॉइंट किया गया है और यह जगह लेंगे बैजेंद्र कुमार की और अपने पद पर यह 2023 तक रहेंगे। अगर हम एनएमडीसी की बात करें तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक आयरन ओर माइनिंग यूनिट है, मतलब कि जो लोहा होता है, लोहे के जो अयस्क होते हैं उनका खनन करने वाली एक यूनिट है। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो वीरेंद्र नाथ दत्त हैं इन्हें नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के एमडी व चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है, वीरेंद्र नाथ दत्त। अगर हम बात करें मनोज पांडे के बारे में तो जो मनोज पांडे हैं ये हाल ही में अंडमान निकोबार कमांड के कमांडर इन चीफ नियुक्त किए गए हैं। बात की जाए कृष्णेंदु मजुमदार की तो यह British Academy of Film and Television Art BAFTA के पहले अश्वेत अध्यक्ष बने हैं, तो उनको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन,
हाल ही में इंडिया के किस राज्य में पीला दुर्लभ कछुआ टर्टल देखा गया है? तो यह देखा गया उड़ीसा के बालासोर में। अब इसके पीले रंग होने का कारण वैज्ञानिकों ने बताया है एल्बिनिज्म। जो एल्बिनिज्म होता है वह एक जेनेटिक रोग होता है जिसमें स्किन, आँखों, बालों और पीठ का रंग परिवर्तित हो जाता है। यह जो कछुआ है इसको भारतीय फ्लैप सेल कछुए के रूप में जाना जाता है और यह कछुआ पाकिस्तान, श्रीलंका, भारत, नेपाल, बांग्लादेश एवं कई देशों में पाया जाता है। यह एक सर्वाहारी कछुआ है और अगर कछुए की बात हो ही रही है तो कछुआ किस वर्ग में आता है? कछुआ आता है रेप्टाइल्स वर्ग में और जो रेप्टाइल्स होते हैं उनका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है यूरिक एसिड, लेकिन कछुआ इसमें अपवाद है क्योंकि कछुए का जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, जो उत्सर्जी पदार्थ है, वह है यूरिया। अब उड़ीसा का जो तट है वहाँ पर कुछ अन्य कछुए भी आते हैं हर साल नवंबर से दिसंबर में। जो ओलिवर रिडेल नाम के कछुए होते हैं, ओलिवर रिडेल प्रजाति कछुए होते हैं, वह उड़ीसा के तट पर नवंबर दिसंबर में अंडे देने के लिए आते हैं। लेकिन होता यह है कि वर्तमान में जो कई मछुआरे हैं उनके जालों में फंसकर या कई और कारणों से इन कछुओं की भारी मात्रा में इन कछुओं की मृत्यु हो जाती है।
तो इनको बचाने के लिए जो हमारा इंडियन कोस्ट गार्ड है वह एक अभियान चला रहा है जिसका नाम है ओलिवा अभियान, तो उसको आप याद रखिएगा। अगर हम बात करें उड़ीसा के बारे में तो उड़ीसा ने हाल ही में एक योजना चलाई है जिसका नाम है बलराम योजना, जिसके अंतर्गत उड़ीसा किसानों को ऋण प्रदान करेगा। उड़ीसा ने वंदे उत्कल जननी को राज्य गान का दर्जा दिया है और उड़ीसा ने छात्रावास के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला यह पहला राज्य बन गया है। उड़ीसा में एक योजना भी चल रही है, एक स्कीम भी चल रही है जिसका नाम है पीठा व कालिया। उड़ीसा ने हाल ही में 11 दिन लंबा धानु जात्रा नाम का एक त्यौहार भी मनाया है और जो thirty ninth world congress of poet है वह भी उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित की गई थी। अब अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश का जो नागौर थाना है उसको मिला है देश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने का दर्जा। बात की जाए छत्तीसगढ़ के बारे में तो छत्तीसगढ़ का जो सीएम दर्पण ऐप है या जो वेबसाइट है उसको एलिट्स एक्सीलेंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। बात की जाए उत्तराखंड के बारे में तो उत्तराखंड ने वेस्ट टू एनर्जी पहल शुरू की है जिसके अंतर्गत जो कचरा है कचरे से बिजली बनाई जाएगी। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन,
हाल ही में किसे UIC union international de chemical या इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के वाइस चेयरमैन के रूप में नॉमिनेट किया गया है? तो इनका नाम है अरुण कुमार। अरुण कुमार जी वर्तमान में Indian railway protection force service के डायरेक्टर जनरल के पद पर थे और जो Indian railway protection force service जो है इसका पुराना नाम है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स या आरपीएफ। यह इस पद पर यह इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के वाइस चेयरमैन के लिए इनको नॉमिनेट किया गया है। यह इस पद पर रहेंगे दो साल के लिए और इसके बाद इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म में यह चेयरमैन बन जाएंगे। इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे की अगर हम बात करें तो यह दुनिया भर में रेलवे की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनकी एक अपेक्स बॉडी है और इसका कार्य लोगों की रक्षा करना, लोगों की संपत्ति की रक्षा करना और नियमों को बनाना और नियमों को देखना कि उनको लागू कर उनकी निगरानी करना कि सही से लागू हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। अगर हम बात करें इसके हेडक्वार्टर की तो वह है पेरिस फ्रांस में और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वह हैं फ्रैंकोइस डेवेनन। बात की जाए अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो विनोद कुमार यादव हैं यह रेलवे बोर्ड के चेयरमैन बनाए हाल ही में विनोद कुमार यादव। इसके अलावा बात की जाए सुरेश चंद्र जो शर्मा है इनके बारे में अगर हम बात करें तो नेशनल मेडिकल कमीशन एनएमआर के यह चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। अगर हम बात करें राजीव बंसल की तो जो राजीव बंसल जी हैं इनको एयर इंडिया का मैनेजिंग डायरेक्टर व चेयरमैन नियुक्त किया गया है, तो उनको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा हाल ही में पंजाब गवर्नमेंट ने स्किल डेवलपमेंट के लिए किसके साथ टाई अप किया है? तो पंजाब गवर्नमेंट ने टाई अप किया है आईआईटी रोपड़ के साथ। इस समझौते के तहत आईआईटी रोपड़ के जो टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हैं वह राज्य के इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक व आईटीआई कॉलेज के छात्रों को स्किल सिखाने का कार्य करेंगे। इसके अलावा आईआईटी रोपड़ राज्य में मॉडल आईटीआई व मॉडल पॉलिटेक्निक कॉलेज की स्थापना करने में भी मदद करेगा। अब अगर हम बात करें पंजाब की तो पंजाब की यह स्थिति है इंडिया के मैप पर, जैसा कि आप इसे देख सकते हैं। पंजाब ने जो कोरोना है उसके कम्युनिटी स्प्रेड की जांच करने के लिए घर घर निगरानी ऐप लॉन्च किया है और बिनी महाजन जो है वह पंजाब की पहली वुमन चीफ सेक्रेटरी बनी है। पंजाब के जो सीएम हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, इनको आदर्श मुख्यमंत्री अवार्ड प्रदान किया गया। पंजाब ने जो रिटायरमेंट की एज है वह उसको कम करके कर दिया है, पहले वह साठ थी, अब उसको कर दिया है फिफ्टी एट। पंजाब ने हाल ही में एक त्यौहार भी मनाया है जिसका नाम है होला मोहल्ला। बात की जाए कैपिटल की तो वह है चंडीगढ़, सीएम है अमरिंदर सिंह और जो गवर्नर हैं वह हैं बीपी सिंह बदनौर। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो आईआईटी रुड़की है इसने एक डिसइंफेक्शन बॉक्स बनाया है जिसका नाम है यूनिसेवियर। बात की जाए आईआईटी कानपुर के बारे में तो आईआईटी कानपुर ने एक टीचिंग सेटअप बनाया है जिसका नाम है मोबाइल मास्टर जी। बात की जाए आईआईटी गांधीनगर के बारे में तो आईआईटी गांधीनगर ने यह पता लगाने, आईआईटी गांधीनगर ने कोरोना जो है उसका पता लगाने के लिए एक उपकरण बनाया है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आधारित है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड है। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में 23 जुलाई को भारत के किन दो महान स्वतंत्रता सेनानियों की बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई? तो 23 जुलाई को बाल गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आज़ाद दोनों की बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई, जिसमें से जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनकी यह वन सिक्सटी फोर्थ बर्थ एनिवर्सरी थी। अगर हम बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में बात करें तो महात्मा गांधी ने इनको मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा था और इन्हों यह जो थे यह इंडियन नेशनल कांग्रेस का हिस्सा भी रहे थे। 1916 में होम रूल लीग की इन्होंने स्थापना की थी और डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी भी इन्होंने ही शुरू की थी। अगर हम बात करें इनके द्वारा लिखी गई किताबों के बारे में तो the Arctic home in Vedas यह किताब इन्होंने लिखी थी 1901 में। अगर हम बात करें श्रीमद् भगवत गीता, जो श्रीमद् भगवत गीता रहस्य, यह किताब किनके द्वारा लिखी गई थी 1915 में। लाल बाल पाल आपने सुना होगा, जिसमें से यह एक थे, लाल से था लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक और जो पाल थे वह थे बिपिन चंद्र पाल, यह उसका हिस्सा थे। अब अगर हम बात करें, इन्होंने एक नारा दिया था जिसका नाम है स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। इनकी मृत्यु हुई थी 1 अगस्त 1920 को। अब अगर हम बात करें चंद्रशेखर आज़ाद जी के बारे में तो 23 जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले के भावरा गांव में इनका जो है जन्म हुआ था। और अगर हम बात करें 1925 में इन्होंने इनके साथियों के साथ मिलकर अंग्रेजों, अंग्रेजों की एक ट्रेन को लूटा था जिसको हम काकोरी कांड के नाम से जानते हैं। 1928 में भगत सिंह के साथ मिलकर इन्होंने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी और 27 फरवरी 1931 को आज़ाद जी ने अल्फ्रेड पार्क में, अल्फ्रेड पार्क जो कि इलाहाबाद में है, इन्होंने अपनी स्वयं की बंदूक से ये खुद स्वयं को गोली मारकर यह शहीद हो गए थे। और इसके अलावा जो ओरछा में जो गुफाएं हैं उन, उनका नाम भी इनके नाम पर रखा गया, चंद्रशेखर गुफाएं। इसी के साथ हमारी ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कल फिर मिलेंगे दोस्तों, जय हिंद।